Hello everyone, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम HP LT Commission की तैयारी कर रहे हैं और बहुत सारी वीडियोस जो हैं तो हमने अपलोड की हुई हैं। अगर आपने उनको चेक नहीं किया है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जा कर के वो वीडियोस चेक कर सकते हैं। HP LT Commission के नाम से वो प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो देखिए, पहला प्रश्न है हमारे पास यहाँ पर, उपदेश रसायन रास के रचयिता कौन हैं? तो देखिए, उपदेश रसायन रास के जो रचयिता हैं वो हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पर B, Jindatt Suri. Option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर बात करें हम यहाँ पर जिनदत्त सूरी के बारे में तो देखिए इनका काल और, और वर्ण विषय। तो देखिए काल कौन सा है, तो बारहवीं सदी जो है तो इनका काल है। और अगर बात करें इनके वर्ण विषय के बारे में तो इनका वर्ण विषय है नृत्य गीत रास काव्य। नृत्य गीत रास काव्य। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी में लिखने वाला प्रथम मुसलमान लेखक कौन है? देखिए प्रथम मुसलमान लेखक हिंदी में लिखने वाला, तो देखिए इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर C, Abdur Rahman. Option number C यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर बात करें हम अब्दुर रहमान की रचना के बारे में तो देखिए इनकी रचना का नाम है, जो फेमस वाली रचना है वो है संदेश रासक, और बहुत बार पेपर में पूछी भी जाती है। संदेश रासक इनकी रचना का नाम है। अगर बात करें इनके काल और वर्ण विषय के बारे में तो देखिए वर्ण विषय, सबसे पहले इनका काल क्या है तो बारहवीं सदी का उत्तरार्ध, बारहवीं सदी का उत्तरार्ध। और वर्ण विषय के बारे में बात करें तो देखिए रा-, संदेश रासक का जो वर्ण विषय है वो है विरह काव्य। कैसा काव्य है ये? विरह काव्य है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिंदी साहित्य की प्रथम रचना कौन सी है? देखिए हिंदी साहित्य की प्रथम रचना कौन सी है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं और सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, श्रावकाचार। नेक्स्ट है भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता कौन है? देखिए भरतेश्वर बाहुबली रास के जो रचयिता हैं वो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा, शालिभद्र सूरी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्ण रत्नाकर के रचयिता कौन है? वर्ण रत्नाकर के रचयिता कौन है? तो देखिए इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा, ज्योतिरीश्वर ठाकुर। नेक्स्ट है मैथिली का कवि कौन है? तो देखिए मैथिली का कवि कौन है, और बहुत बार पेपर में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, ये है Vidyapati ji. Option number A यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सुमेलित करना है हमें। तो देखिए सबसे पहले है यहाँ पर रचयिता दिए गए हैं एक तरफ और एक तरफ है रचना का नाम। तो सबसे पहले है जगनीक, तो जगनीक की रचना का क्या नाम है? परमाल रासो। विद्यापति की रचना है पदावली। अमीर खुसरो की रचना है दो सुखने और स्वयंभू की रचना है पौमचरियु।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निर्गुण भक्ति का आदि स्रोत ग्रंथ इनमें से कौन सा है? निर्गुण भक्ति का आदि स्रोत ग्रंथ। तो देखिए इसका सही आंसर आएगा श्वेता श्वेतरोपनिषद, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन को ईसाई धर्म के प्रभाव स्वरूप विकसित माना है। तो देखिए किसने विकसित माना है ईसाई धर्म के प्रभाव से, तो ग्रियर्सन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिव किस भाषा का शब्द है? शिव जो है तो किस भाषा का शब्द है? तो देखिए ये जो शब्द है ये है तमिल भाषा का शब्द। नेक्स्ट है, संत शब्द को शांत से व्युत्पन्न मानने वाले आलोचक कौन हैं? जो संत शब्द है उसको शांत से उत्पन्न मानने वाले आलोचक कौन है? तो देखिए इसका सही आंसर आएगा option number C, doctor Pitambar Dutt Barthwal. Next question है, संतों में मूर्ति पूजा और अवतारवाद का विरोध किसके प्रभाव स्वरूप मिलता है? तो देखिए इसका सही आंसर आएगा इस्लाम के एकेश्वरवाद, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, रनित भृंग घंटावली झरित दान मधु नीर में किस ऋतु का वर्णन जो है तो बिहारी ने किया है? तो यहाँ पर जो जिस ऋतु का वर्णन है वो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, बसंत ऋतु का। नेक्स्ट है, लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय इनमें से क्या है? लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय इनमें से क्या है? तो देखिए इसका अभिप्राय है काव्यांग निरूप निरूपक ग्रंथ। लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय है काव्यांग निरूपक ग्रंथ। नेक्स्ट है, जदपि सुजाति सुलक्षणी सुवर्ण सरस सुवृत भूषण बिनु ना विराजई कविता वनिता मित, यह दोहा किस कवि का है? तो देखिए ये जो दोहा है ये है option number A Keshavdas ji का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्सटीन है, निम्न सूचियों को सुमेलित करते हुए सही कोड का चयन कीजिए। तो देखिए हमें एक तरफ जो है तो रचना का नाम है और एक तरफ रचयिता का नाम है। तो देखिए भूषण, भूषण की रचना कौन सी है? तो छत्रसाल दस्क। मतीराम की है राग रत्नाकर, केशव की है रसिक प्रिया और पद्माकर की है जगत विनोद। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जयपुर नरेश प्रताप शाही के दरबार में रहने का श्रेय किस कवि को मिला है? तो देखिए ये जो श्रेय मिला है ये मिला है ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी पद्माकर जी को। नेक्स्ट है, इन मुसलमान हरिजनन पर कौटिक हिंदू बौरिये लिखने वाले कवि कौन हैं? तो ये हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतेंदु युग का कौन कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था? तो देखिए कौन जो कवि था वो पुष्टि मार्ग में दीक्षित था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। नेक्स्ट है, बकरी विलाप किसकी काव्यकृति है? बकरी विलाप किसकी काव्यकृति है? तो देखिए इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, भारतेंदु की। नेक्स्ट है, नवजागरण का अग्रदूत हिंदी के किस लेखक को कहा जाता है?
तो नवजागरण का अग्रदूत हिंदी के किस लेखक को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है भारतेंदु जी को। नेक्स्ट है, मेघदूत काव्य का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया है? तो मेघदूत काव्य का खड़ी बोली में अनुवाद किया है राजा लक्ष्मण सिंह के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, खड़ी बोली में प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास के रचयिता कौन है? तो ये जो रचयिता है ये हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ कौन सा है? काव्य ग्रंथ कौन सा है हरिऔध जी के द्वारा? तो देखिए चौखे चौपदे, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसान के रचनाकार कौन है? जो किसान रचना है उसके रचनाकार कौन है? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा, मैथिली शरण गुप्त जी। नेक्स्ट है, जगत सचाई सार कविता के रचयिता कौन है? तो देखिए इसके रचयिता हैं Shridhar Pathak, option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भक्ति काल में गृहस्थ जीवन का जैसा सुंदर चित्रण सूरदास में मिलता है वैसा ही आधुनिक काल के किस कवि में ये मिलता है? तो देखिए मिलता है ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, मैथिली शरण गुप्त। नेक्स्ट है, सप्तपर्णा किसकी काव्यकृति है? तो सप्तपर्णा जो काव्यकृति है वो है महादेवी वर्मा जी की। नेक्स्ट है, छायावाद की कालावधि मानी गई है। तो छायावाद की कालावधि क्या मानी गई है? तो इसका जो अवधि है ये है 1918 से 1938। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कलाधर किस कवि का आरंभिक उपनाम है? तो देखिए कलाधर जो उपनाम है वो है प्रसाद का। नेक्स्ट है, कामायनी को मानवता के रसात्मक इतिहास की संज्ञा प्रदान की गई। तो देखिए ये प्रदान की गई नंददुलारे वाजपेयी जी के द्वारा। नेक्स्ट है, रबड़ छंद या केंचुआ छंद किस कवि की रचनाओं को लक्ष्य करके कहा गया था? रबड़ छंद या केंचुआ छंद, तो ये कहा गया था निराला की रचनाओं को। नेक्स्ट है, दिनकर की काव्य रचना कौन सी नहीं है? तो देखिए ये जो रचना नहीं है ये है हुंकार। नेक्स्ट है, अधैर्य का कवि किसे कहा गया है? तो अधैर्य का कवि कहा गया है रामधारी सिंह दिनकर जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, नवीन की इस रचना का मूल स्वर क्या है? तो देखिए नवीन की रचना का मूल स्वर यहाँ पर बताना है, तो ये है क्रांति और ध्वंसात्मक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा का कवि नहीं है? तो देखिए ये जो कवि नहीं है ये है हरिवंश राय बच्चन जी। ये हालावादी धारा के कवि हैं, हालावादी धारा के ये कवि हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा की कृति त्रिधारा और मुकुल के रचयिता कौन है? त्रिधारा और मुकुल के रचयिता कौन है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान जी। नेक्स्ट है, अकाल और उस, उसके बाद, अकाल और उसके बाद नामक कविता के रचनाकार कौन है? तो देखिए नागार्जुन जी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रगतिवाद का समयकाल क्या है? प्रगतिवाद का समय क्या है? तो देखिए प्रगतिवाद का जो समय काल है वो है 1936 से 1943। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। पिछले क्वेश्चन में हमने पढ़ा कि छायावाद का जो समय काल है वो क्या है, तो छायावाद का समय काल पढ़ा था हमने 1918 से 1938। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादल राग के रचयिता कौन है? तो देखिए बादल राग के जो रचयिता हैं वो है Nirala ji. Nirala ji, option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रगतिवादी किसकी कृति है? प्रगतिवाद जो है तो किसकी कृति है? तो देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा, शिवदान सिंह चौहान जी की। नेक्स्ट है, प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान है? तो देखिए प्रगतिवाद के जन्म में जो योगदान है वो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी का। ऑप्शन नंबर ए, बी और सी यहाँ पर सही है। छायावादी रोमानियत और पलायनवादी प्रवृत्ति, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना और मार्क्सवादी प्रभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगवाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो देखिए प्रयोगवाद शब्द का जो प्रयोग है वो सबसे पहले किया नंद दुलारे वाजपेयी जी के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रयोगवाद कोई वाद नहीं है, प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है, वह साधन है, यह कथन किसका है? तो देखिए ये जो कथन है ये है अज्ञेय जी का। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, तार सप्तक के कवियों को अज्ञेय ने क्या कहा है? तो ये कहा है राहों के अन्वेषी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भूषण अग्रवाल किस सप्तक के ये कवि हैं? तो देखिए सप्तक के सभी कवियों को हमें याद रखना है और ये जो कवि हैं ये हैं तार सप्तक के। नेक्स्ट है, दुख सबको मांझता है किसकी पंक्ति है? तो ये जो पंक्ति है ये है अज्ञेय जी की। नेक्स्ट है, आदिकालीन गद्य रचना कुवलयमाला कथा के रचयिता कौन है? तो देखिए इसके जो रचयिता हैं वो हैं उद्योतन सूरी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, रोड़ाकृत गद्य की रचना कौन सी है? तो ये है राउल बेल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, आदिकालीन गद्य रचना कौन सी है? तो देखिए आदिकालीन गद्य रचना जो है तो यहाँ पर सही हो जाएगा ए, बी और सी। उक्ति व्यक्ति प्रकरण और वर्ण रत्नाकर कीर्ति लगता, ये तीनों जो हैं तो आदिकालीन गद्य रचनाएं हैं। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.